bhagalpur के समीक्षा भवन में बिहार सरकार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने उद्योग संवाद बैठक की, जिसमें जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, उद्योग विभाग के वरीय अधिकारियों, बिजली विभाग के अधिकारियों, बैंक के अधिकारियों और उद्योगपतियों ने हिस्सा लिया। संवाद के दौरान उद्योगपतियों ने बियाडा को लेकर अपनी अपनी समस्याओं को रखा, जिस पर मंत्री ने समस्याओं को दूर करने की बात कही। मंत्री ने बताया कि बिहार में पहली बार उद्योग संवाद का आयोजन किया गया है, जिसमें बियाडा में आने वाली समस्याओं को समाप्त करने के लिए बैठक की गई। मुख्य रूप से बिजली और बैंक की समस्याओं को लोगों ने रखा, जिसका हल आज किया गया। मंत्री ने कहा कि बियाडा में आने वाली समस्याओं का ऑन the spot दूर करने के लिए संवाद का आयोजन किया गया है, जिसमें उद्योगपतियों के साथ साथ अधिकारी संवाद में शामिल रहेंगे और जहां जहां पर परेशानी है उसे दूर किया जाएगा, जिससे बिहार में उद्योग के क्षेत्र में बढ़ावा मिल सके और लोगों को उद्योग लगाने में कहीं से कोई परेशानी नहीं झेलनी पड़े।
उद्योग संवाद था। उद्योग संवाद के अंदर बियाडा की जितनी प्रॉब्लम थी उसको बिजली, बैंक और सारे को हल किया है। ये पहली शुरुआत है बिहार में हुई है कि उद्योग की जितनी समस्या है ऑन the spot हम उसको हल कर रहे हैं।
bhagalpur के तिलका मांझी थाना क्षेत्र के आर्क हॉस्पिटल के पास सोमवार की देर रात बिजली मिस्त्री राजेश कुमार राय के साथ अपराधी द्वारा मारपीट कर घायल किए जाने और लूटपाट की घटना के बाद आज परिजनों और मोहल्ले के लोगों ने अपराधी की गिरफ्तारी और लाइनमैन को उचित मुआवजा की मांग को लेकर तिलका मांझी थाने का घेराव कर दिया। घेराव कर रहे लोगों का कहना था कि पुलिस त्वरित कार्रवाई करते हुए अपराधी को गिरफ्तार करे। वहीं घायल लाइनमैन का इलाज सिलीगुड़ी में चल रहा है, जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है। घटना से आक्रोशित लोगों का कहना है कि लगातार अपराध की घटना घट रही है, लेकिन पुलिस घटना को रोकने में नाकाम रही है। वहीं घटना के बाद भी अपराधी की गिरफ्तारी नहीं होने से मोहल्ले के लोग आक्रोशित हैं। पुलिस के आश्वासन के बाद लोग शांत हुए और थाने का घेराव खत्म किया।
लाइट ठीक करने गए थे वो यहाँ पे परसों रात में नौ नौ तारीख के रात में गए थे खरना के रात में, और जवाहरीपुर के पास उनको उनके छीना छोरी किया और क्या कहते हैं उन पे एक रड लेके यहाँ पर फाड़ फाड़ दिया गया है, पूरा मार के घायल के। वो बहुत सीरियस, अभी तक होश नहीं है।
सिलीगुड़ी में भर्ती है।
सिलीगुड़ी में भर्ती है सर।
चाहते क्या है आप लोग?
हम लोग चाहते हैं कि उसका।
हम लोग चाहते हैं सबको मिलके उसका रिस्पॉन्स ले और जो ये घटना घटा है जहाँ पे वहाँ पर खोजा जाए, जो ऐसा गलती किया उसको पकड़ के जेल दे और उसको फांसी दिया जाए।
अभी तक वो बेहोश है, होश नहीं आया है, ऑपरेशन हो चुका है, छत्तीस घंटा हो गया है।
क्या चाहते क्या है?
हम लोग चाहते हैं कि उसका जान बच जाए, आर्थिक मदद मिले विभाग से, दूसरा गिरफ्तारी हो, अविलंब गिरफ्तारी हो जो उसके साथ घटना घटाया गया।
वहाँ जाने वहाँ वहाँ मेरा लड़का है।
हो गया ग्यारह बजे रात में उसका सर फोड़ दिया गया।
हाँ हाँ।
सर मेरे अंकल रात में।
भागलपुर नगर निगम पर दिव्यांगों को दिए जाने वाले ट्राईसाइकिल में भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए पार्षदों ने जमकर बवाल काटा। पार्षद संजय सिन्हा के नेतृत्व में लूट में छूट न देने की बात करते हुए पार्षद एकत्रित हुए और नगर निगम में जमकर प्रदर्शन किया। इस दौरान पार्षदों का साफ आरोप था कि नगर निगम क्षेत्र के दिव्यांग को दिए जाने वाले ट्राईसाइकिल में दो पैसे बचाने के चक्कर में सामान की क्वालिटी में काफी गिरावट की गई है, यह कहीं से सही नहीं है। पार्षद हंसल सिंह ने कहा कि निगम में कौन कितना डकैत व महाडकैत है, महीने भर में सामने होगा। वहीं सभी पार्षदों का नेतृत्व करते हुए संजय सिन्हा ने कहा कि आज अचानक भागलपुर नगर निगम में 206 ट्राईसाइकिल का नगर निगम की ओर से ऑर्डर किया गया था। आज वह ऑर्डर के तहत उतारा गया। उन सभी 206 ट्राईसाइकिल का चदरा, धूरा व क्वालिटी तीनों काफी गड़बड़ है। वो ट्राईसाइकिल दो से तीन महीने से अधिक नहीं चलने वाला। उन्होंने यह भी कहा कि हाल फिलहाल में जेम पोर्टल के द्वारा कूड़ादान भी शहर में दिया गया है, लेकिन सभी का चक्का तुरंत में टूट कर बेकार हो गया। पार्षद संजय सिन्हा ने महापौर सीमा शाह पर सनसनीखेज आरोप लगाते हुए कहा कि महापौर अपनी आय बढ़ाने के लिए गलत सामान की खरीदारी करती है। यह मनमानी अब नहीं चलने देंगे। हम सभी इसका विरोध करते हैं और इस ट्राईसाइकिल को वापस किया जाए और इससे अच्छी क्वालिटी का ट्राईसाइकिल मंगवाया जाए।
और हमको लगता है कि ये दो महीना से तीन महीना तक चलने लायक है। आपको मालूम होना चाहिए कि हाल फिलहाल में जेम पोर्टल से कूड़ादान दिया गया था शहर का। शहर में जितने भी नया कूड़ादान लगा है सबका चक्का टूट गया है। इसका मतलब है कि नगर निगम के पदाधिकारी और क्रय समिति साथ ही साथ महापौर महोदया क्वालिटी का ध्यान में नहीं रखते हुए सिर्फ अपनी आय बढ़ाने के लिए गलत सामानों का खरीदारी करता है और शहर के पैसे का लूट हो रहा है।
है ना, लूट में छूट नहीं मिले, इसी के लिए हम लोग आए हैं। हम लोग अपने नेता संजय सिन्हा के नेतृत्व में हम लोग ये लूट पकड़े हैं। अब इसमें छूट नहीं देना है, यही सोच के हम लोग आए हैं। और आप लोग तो भली भांति वाकिफ हैं कि कौन कौन निगम में चोर है, कौन डकैत है, कौन महाडकैत है, बताने की आवश्यकता नहीं है। महीना भर में सारा चीज़ पता आप लोग को चल जाएगा।
भागलपुर के बबरगंज थाना पुलिस और वार्ड 43 के पार्षद पति मोहम्मद सोनू की मानवीय पहल पूरे भागलपुर में चर्चा का विषय बना हुआ है। लोग दोनों की जमकर तारीफ कर रहे हैं। दरअसल बबरगंज थाना क्षेत्र के वार्ड 44 के छोटी हसनगंज मोहल्ले में घर पर अकेले रहने वाली 80 वर्षीय महिला उर्मिला देवी की मौत तीन दिन पहले हो गई थी, लेकिन उसके परिवार में कोई नहीं रहने के कारण घर में ही तीन दिनों तक शव पड़ा रहा। मोहल्ले वालों को जब इसकी सूचना मिली तो वे लोग सबसे पहले वार्ड 44 के पार्षद मोहम्मद सोइन के पास पहुँचे, लेकिन जब स्थानीय पार्षद के द्वारा कोई मदद नहीं मिली तो लोगों ने मोहल्ले में चंदा इकट्ठा करना शुरू किया और जब इसकी सूचना वार्ड 43 के पार्षद पति मोहम्मद सोनू को लगी तो वो बबरगंज थाना अध्यक्ष पवन सिंह के साथ मृतिका के आवास पर पहुँचे और पार्षद पति और बबरगंज थाना पुलिस के द्वारा आर्थिक सहायता कर मृतक उर्मिला देवी का अंतिम संस्कार पूरी विधि और विधान के साथ भागलपुर के बरारी गंगा तट पर किया गया। दूसरे मजहब की औरत और दूसरे वार्ड के रहने के बावजूद मोहम्मद सोनू के द्वारा किए गए कार्य की लोग जमकर सराहना कर रहे हैं।
हम्म।
हम लोग आए तो हम लोग ने पवन कुमार जी को बोले कि सर यहाँ पर एगो लहास रखा हुआ है।
हम्म।
तो पवन भाई आए बैठे देखिन देख करके वो बेचारे देखिन कहे कि सोनू भाई जब इसका कोई नहीं है तो इसका अंतिम संस्कार कराइए।
हम्म। हम्म।
तो हम लोगों ने अपना से नगर निगम को फ़ोन किए वहाँ से गाड़ी आया और गाड़ी आकर के ले गया और हम लोगों ने अभी अंतिम संस्कार के लिए उनको भेजा है।
हम्म। किस तरह का सहयोग किया समाज के मिलकर आप सब?
इस तरह का जो हो सका हमसे वो हमने सहयोग किया और समाज वाला भी बहुत सहयोग करी।
हम्म। हम्म।
और हाँ प्रमिला देवी
क्या क्या नाम था उसका? उम्र कितना था?
बेरासी साल।
कोई नहीं है उसका?
नहीं कोई नहीं है उसका।
बिहार की नीतीश सरकार भले ही बालू के अवैध खनन पर लगाम लगाने के लिए एड़ी चोटी पर जोर लगा दे, लेकिन कुछ भ्रष्ट पुलिसकर्मियों और माफिया के बीच की मजबूत गठजोड़ इन सारे प्रयासों पर पलीता लगाने के लिए काफी है। इसी कड़ी में भागलपुर के दाउदबाद अमरपुर मुख्य मार्ग पर बाईपास के समीप हबीबपुर थाने की पुलिस का भ्रष्ट चेहरा ओवरलोडेड बालू लदे ट्रैक्टर चालक से वसूली करते इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में बाईपास के समीप ओवरब्रिज के नीचे हबीबपुर पुलिस की गश्ती टीम में शामिल एक जवान ओवरलोडेड अवैध बालू लदे ट्रैक्टर चालक से कुछ पैसा लेकर उसे बेधड़क बिना किसी रोक टोक के जाने के लिए इशारा कर रहा है। वहीं पास में खड़े दूसरे पुलिसकर्मी वहाँ से गुजरने वाले सभी ओवरलोडेड ट्रैक्टर को रोककर कार्रवाई करने के बजाय उसे रुककर पैसा देने के लिए कह रहे हैं। इस दौरान पुलिस गश्ती टीम का नेतृत्व कर रहे सहायक अवर निरीक्षक उपेंद्र तिवारी थाना की गश्ती गाड़ी में बैठकर वसूली की सारे खेल को बड़े ही आराम से देख रहे थे। अवैध बालू के काले खेल में अभी कुछ महीना पहले ही पुलिस के कई आला अधिकारी नप चुके हैं। आईपीएस रैंक के अधिकारी समेत डीएसपी और दरोगा पर कार्रवाई हो चुकी है। बावजूद इसके भागलपुर के कुछ पुलिस पूर्व में हुए कार्रवाई से सबक लेने के बजाय ऐसे काले कमाई को इकट्ठा करने में लगे हुए हैं। जगदीशपुर प्रखंड में कई कार्यालय समय पर नहीं खुलते, जिस कारण लोगों को काफी अधिक परेशानियाँ हो रही हैं। कार्यालय खुलने का समय जबकि 10 बजे ही है, वहीं जब हमारे संवाददाता साढ़े ग्यारह बजे कार्यालय पहुँचे तो कई कार्यालय बंद पाए गए, जिसमें सीडीपीओ कार्यालय, कृषि विभाग और मनरेगा कार्यालय में कोई कर्मचारी मौजूद नहीं था, बल्कि कार्यालय में ताला ही लटका हुआ था। कर्मचारियों का मनमाने ढंग से यहाँ आना और जाना जारी है। कई लोगों ने बताया कि ये लोग प्रतिदिन ऐसे ही करते हैं, लोगों के काम से इन लोगों को कोई मतलब नहीं है। यहाँ अधिकारी और कर्मचारी समय पर कार्यालय न आकर भ्रष्टाचार को किस हद तक बढ़ाते हैं, यह तो वरीय अधिकारी ही बता सकते हैं। अब वरीय अधिकारी नियमित रूप से यहाँ औचक निरीक्षण क्यों नहीं करते, इसका जवाब भी वरीय अधिकारी ही दे सकते हैं।
बहरहाल जगदीशपुर प्रखंड के मनरेगा कार्यालय, सीडीपीओ कार्यालय और कृषि विभाग पर वरीय अधिकारियों को जनहित में संज्ञान लेने की सख्त जरूरत है, ताकि प्रखंड के लोगों का काम सुचारू रूप से होता रहे। भागलपुर जगदीशपुर मार्ग पर बलुआचक चौक पर दिन भर रुक रुक कर जाम लगता रहा। जाम पुरैनी से लेकर मखना तक लगा रहा। आम लोग परेशान रहे। आने जाने वाले राहगीर एवं बस चालक प्रशासन को कोसते रहे। किसी का ट्रेन छूट रहा था तो कहीं पर एंबुलेंस में मरीज परेशान थे। आपको बताते चलें कि इतनी अधिक परेशानी में भी पुलिस कहीं नजर नहीं आई, जिस कारण कई वाहन चालकों का मनमाना आना जाना जारी रहा। कोई बाएं से तो कोई दाएं से आने जाने के क्रम में जाम को और अधिक बढ़ा दे रहा था। दरअसल शुक्रवार को बलुआचक में हाट लगता है, जहां आसपास के दर्जनों गांव के लोग खाद्य वस्तु एवं मीट आदि की खरीद एवं बिक्री के लिए पहुंचते हैं। यह हाट हजारों लोगों को न केवल रोजगार देता है बल्कि पेट भी भरता है। लेकिन पुलिस प्रशासन की निष्क्रियता एवं शिथिलता के कारण यात्री एवं हाट के लोगों को आने जाने में काफी अधिक परेशानी होती है। पूर्व में इस चौक पर हाट के दिन सिपाही दिया जाता था, जिस कारण जाम नहीं लगता था। लेकिन वर्तमान में बलुआचक चौक पर पुलिस की ना तो ड्यूटी दी जाती है और ना ही गश्ती दल गश्ती करते हैं, जिस कारण जाम को बढ़ावा मिलता है। बहरहाल शाम को जब जाम से लोग अधिक परेशान हो गए तो पुलिस प्रशासन पहुंची और बेतरतीब तरह से आ जा रहे वाहनों को सही करवाया, तब कहीं जाम हटा।